तो गाइज नोकिया 6.1 प्लस और नोकिया 6.2 की हुच सक्सेस के बाद अब नोकिया अपने 6 स्रीज में जल्दी नोकिया 6.3 को लॉंच करने की तैयारी में है जैसा कि आप सभी लोग ये जानते हैं गाइज नोकिया 6.3 को इंडियन मार्केट में काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला है क्योंकि नोकिया 6.3 में होने के साथ साथ बज़ाट स्मार्ट फोन भी है तो गाई सबसे पहले अगर हम बात करें फोन के ओवराल लुक की तो फोन इस पर काफी प्रीमियम होने वाला है आपको बैक साइड में फुल अनुमिनम बॉडी देखने को मिलने वाली है फोर रियर कैमरा आपको देखने को मिल जाएंगे जिसमें 20 MP का Primary Camera 8 MP का Wide Angle Camera 2 MP का Depth Camera और 2 MP का Micro Lens Camera विद LED Flash के साथ देखने को मिल जाते हैं वही फ्रेंट साइड में 6.3 इंस का Full HD Pure Display है जो की कोरिंग गॉल ले गलास प्रोटक्शन के साथ में आता है और साथी फ्रेंट में आपको पंच होल के साथ 16 Megapixel का Selfie Camera मिलेगा वहीं अगर हम बात करें गाइज प्रोसेसर की तो फॉन में आपको इस बार Qualcomm Snapdragon 660 इस चिप्सर देखने को मिलेगा जो कि पूरी तरो से 5G को सपोर्ट करेगा जो कि Gaming Lover के लिए एक बार फिर से काफी जबरदस प्रफॉर्मेंस देने वाला है और फॉन में फिर से Android 1 आपको देखने को मिलेगा जो कि Android 10 पर वर्क करेगा और फॉन में मेमोरी की बात करें तो दो वेरेंट आपको देखने को मिल जाते हैं जिसमें 4GB फ्लस 64GB और दूसरा वेरेंट 6GB फ्लस 64GB मिलेगा जिसको आप 512GB तक expand कर पाओगे साथी बात करें अगर बैटरी की तो फॉन में आपको इस पर 4000mAh की बैटरी देखने को मिल जाएगी जो कि 18W fast charging के साथ में आता है साथी USB Type-C port और 3.5mm का audio jack देखने को मिल जाएगा तो फाइनली बात करें प्राइज की तो फोन आपको स्टार्टिंग में 18,000 से 20,000 की रैंज में मिल जाएगा और वहीं launch totally depend करेगा lockdown पर अगर जोलाई end तक lockdown खुल जाता है तो फोन सितंबर 1st week तक launch हो जाएगा तो इस वीडियो में इतना ही गाइज मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार